अगर आप भी गूगल, फेसबुक, इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हम अपने मोबाइल का डेटा सेव कैसे करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले गूगल क्रोम आपको यूज़ ओपन कर लेना है। अगर आप गूगल क्रोम यूज़ करते हो तो गूगल क्रोम आप यहाँ से ऑन कर लोगे। ऑन करने के बाद इस थ्री डॉट पे ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपके पास यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा। सेटिंग के ऑप्शन में जाने के बाद आपको एक ऑप्शन मिलता है नीचे की तरफ में, लाइट मोड का ऑप्शन होगा। लाइट मोड पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद डेटा सेव यहाँ पे ऑफ रहेगा आपके मोबाइल में, तो यहाँ पे आपको इसको ऑन कर लेना है। इससे हमारे गूगल क्रोम का डेटा सेव होगा। तो चलिए अब दूसरी चीज़ देख लेते हैं। अगर आप फेसबुक भी यूज़ करते हैं तो फेसबुक में भी सेम सेटिंग करनी होगी। आप फेसबुक ऑन करेंगे, उसके बाद थ्री डॉट पे जाएंगे, थ्री लाइंस पे जाएंगे। थ्री लाइंस में जाने के बाद आप नीचे की तरफ देखेंगे सेटिंग एंड प्राइवेसी, इस पे जाएंगे। इसमें जाने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है Data saver. Data saver पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे Data saver मेरा ऑन है। तो अगर आपके फ़ोन में पहले से ये ऑफ होगा तो इस Data saver को ऑन करना होगा। यहाँ पे एक सेटिंग और इसके नीचे मिलती है, always turn off data saver on WiFi. अगर आपका फ़ोन वाईफाई के साथ चलता है तो Data saver ऑफ हो जाएगा, इसमें वर्क नहीं करेगा। तो इसको अगर आपको बंद करना चाहते हो तो इसको बंद कर दें, और नहीं बंद करना चाहते हो तो इसको चालू रहने दें। बस फर्स्ट ऑप्शन आप यहाँ पे आपको ऑन करना है। तो चलिए बात करते हैं इंस्टाग्राम की। इंस्टाग्राम आप ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे इंस्टाग्राम ऑन कर लिया है। ऑन करने के बाद आप इस आइकन पे क्लिक करेंगे नीचे की साइड, ये इंटरफेस आपको खोल के मिलेगा। इसके बाद आपको ऊपर थ्री लाइंस पे क्लिक करना है। थ्री लाइंस में क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन होगा, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग का। ये सेटिंग का ऑप्शन यहाँ पे नीचे दिया हुआ है। सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के बाद फिर आपको यहाँ पे अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा। अकाउंट के ऑप्शन में आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सेल्यूलर डेटा यूज़, इस पे आप क्लिक करेंगे। ये भी आपके पास यहाँ पे ऑफ होगा, तो इसको भी आपको ऑन कर लेना है। तो ये तीनों तरीके मैंने आपको बता दिए। तीनों एप्लीकेशन में आप कर सकते हैं, अदरवाइज़ कोई अदर एप्लीकेशन भी आप यूज़ करते हैं तो उसमें भी सेम सेटिंग अवेलेबल होगी, आप उसमें भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, subscribe ज़रूर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें। नए लोग जो हैं वो ज़रूर subscribe करें ताकि इससे रिलेटेड आने वाले टाइम में आपको सारी वीडियो मिलती रहे। धन्यवाद।